दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, बेल आइकॉन बटन को जरूर दबाएं, सबसे पहले वीडियो का इन्फॉर्मेशन पाए।
यह मेरे घर का वीडियो है, तो मैंने प्लाईवुड कम और ग्रेनाइट ज़्यादा यूज करके फर्नीचर बनाया है। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखें और देखने के बाद में लाइक या डिसलाइक ज़रूर करें और कमेंट में बताइए कि आपको हमारा ग्रेनाइट का फर्नीचर कैसा लगा। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Rakesh Kumar, S B flooring technical के ऊपर आपका स्वागत है। आज अपन बात करने वाले ऐसी टेक्निक पे जो अपन प्लाईवुड कम और ग्रेनाइट ज़्यादा यूज करके अच्छा से अच्छा फर्नीचर बना सकते हैं और उसको बहुत ही ये पूरा लाइफ टाइम रहता है। तो उसके बारे में अपन बात करने वाले। ये मैंने प्लाईवुड के बजाय एस एस का फर्नीचर बनाया है। ये तीन इंच बाई एक इंच का सेक्शन है। ये सात फीट बाई साढ़े छः फीट का बेड है। उसको बीच बीच में मैंने सपोर्ट डाला है। उसी प्रकार से ये प्लाईवुड बचा के ग्रेनाइट का कपाट बनाया है। उसमें मैंने ये ऊपर से नीचे तक ये मैंने पच्चीस इंच चौड़ा में रखा है। ये दिखने में बहुत ही अच्छा दिख रहा है, देखो आपको भी। ये ऐसा मैंने स्लाइडर डोर लगाया है, ये बहुत इजी है और ये दिखने में बहुत प्यारा दिखता है। ये इसका हाइट इसका हाइट साढ़े सात फीट है, ऐसे चौड़े में ये साढ़े छः फीट है और बीच सेंटर में ये कैसा भी इजी इधर उधर हो जाए। बीच सेंटर में मैंने वर्टिकल खड़ा किया है। ये इक्कीस इंच पे है, ये इक्कीस इंच। फिर ये यहाँ से यहाँ तक मैंने साढ़े इसका ये इक्कीस इंच रखने के बाद में उसको मैंने ओपन छोड़ दिया है। फिर मैंने ये ऊपर से नीचे ये साढ़े तीन फीट पे ये ड्रॉ बनवाया है। वो फर्नीचर, ये तो फर्नीचर का होएगा, ये बहुत ईजी है। इसको अपन डोर लॉक भी लगा सकते हैं। उसी प्रकार से ये मैंने सब डबल डबल यूज़ किया है इसको। ये लाइफ टाइम है क्योंकि इसमें दिमक का भी टेंशन नहीं रहेगा और ये बजट में भी हो जाएगा। इसके अंदर ये अंदर पौना पौना डेढ़ इंच का प्लाईवुड, फिर उसके ऊपर लेमिनेट, इधर लेमिनेट, उसका अपने को बजट में बहुत अलग अलग खर्चा होता है। इसके बजाय मैंने ये साठ पैंसठ रुपये का ये ग्रेनाइट यूज़ किया है। उसको डबल बनाया ये ताकि लाइफ टाइम रहे। तो ये बहुत है। ये ऐसा रोलर ये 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 लगाए चैनल, तो इससे बहुत ही ये इजी इजी स्मूथ होता है। ये अपने को जितना चाहिए उतना वजन रख सकते हैं। और इसका लॉक का सिस्टम भी है, इसको अपन लॉक भी कर सकते हैं। सेम उधर का पार्ट इधर का पार्ट सेम है। इसको अपन लॉक भी कर सकते हैं। हटा बताओ ना,
दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर लॉक का सिस्टम है, अपन इसको चाबी लगा के लॉक भी लगा सकते हैं। दोस्तों ये स्लाइडर डोर के बीच में मैंने एल्यूमिनियम का फ्रेम बनाया है और फ्रेम के दोनों तरफ six M M six M M का प्लाईवुड लगा के उसके ऊपर लेमिनेट लगाया है, ताकि ये बेंड भी नहीं होएगा और ये वज़न में भी हल्का हो जाएगा और ये इजी ये स्लाइडर होएगा, ताकि ये बहुत ही मजबूत रहेगा। पहले ये लगा के ये वर्टिकल को अंदर फ्लोरिंग में अंदर दो इंच तीन इंच तक देने का है, फिर बाद में इसको फ्लोरिंग करना है। ये बहुत ही मजबूत है ग्रेनाइट। ये सब मैंने ऊपर भी डबल यूज़ किया है इसको, ये सब डबल है। तो ये बनाने से पहले अपने को ये ध्यान में रखने का, जो भी वर्टिकल ये वर्टिकल ये वर्टिकल जो भी सेल्फ आएगा बीच में वो साढ़े चार इंच अंदर रहेगा, साढ़े चार इंच। बाद में अपन इसके फ्रेम के अंदर ये डोर आ जाएगा साढ़े चार इंच। ये अपने को ध्यान में रखने का। आप हमारे कमेंट में भी इसके बारे में डिटेल से आप जानकारी ले सकते हो, मैं आपका पूरा हेल्प करूंगा, पूरी जानकारी दूंगा। ये बहुत ही मजबूत है, बहुत ही मजबूत है ये। मैं आपको उसी प्रकार से आपको किचन में लेके चलता हूँ। किचन में भी आपको बताता हूँ अपन ग्रेनाइट कम यूज करके और देख सकते हो आप, लाओ किचन में। उसी उसी प्रकार से मैंने किचन में भी कोई प्लाईवुड यूज़ नहीं किया है स्टोर रूम के लिए, ये मैंने डबल डबल यूज़ किया है। इसके ऊपर अभी मेरे को डोर लगाने का है और ये डबल ग्रेनाइट है, इसको ये अलग अलग सिटी में अलग अलग रेंज रहेगा इसका। मैं तो साठ पैंसठ रुपये स्क्वायर फीट का लिया था और ये साधारण ग्रेनाइट है, आप अलग ग्रेनाइट भी चूज कर सकते हो। तो उसी प्रकार से मैंने सबसे पहले नीचे इसका तीस इंच जगह छोड़ा है, जो आपको साइज के हिसाब से आप अलग अलग साइज में इसको बनवा सकते, तीन फीट का भी आप ले सकते हो। जगह के हिसाब से आप क्या रखने वाले उसी के हिसाब से आप कर सकते हो। ये मैंने डेढ़ फीट डेढ़ फीट रखा है, इधर का डेढ़ फीट, ये फिर एक फीट, ये फिर दोनों इक्वल रख दिए। आप जगह के हिसाब से एक सेल्फ कैंसिल करके उसको कम ज़्यादा भी कर सकते हो। ये मैंने ट्रांसपेरेंट ग्लास यूज किया है, आप दूसरा जो नहीं दिखने वाला ग्रेनाइट ये ग्लास भी यूज सकते, आप अलग अलग दूसरा ये ग्लास भी यूज कर सकते हो। उसी प्रकार से मैंने दूसरे बेडरूम में भी ऐसा कपाट बनाया है।
ये चप्पल स्टैंड है, इसको अपन बैठने के लिए भी यूज कर सकते हैं। इसका हाइट दो फीट है, अपन आराम से बैठ भी सकते हैं। उसके हिसाब से ये अलग अलग सेल्फ बनाए हुए है साइज के हिसाब से। मीटर रहता है, light meter M S C board का, तो उसके लिए भी मैंने कपाट बना दिया। आप अच्छे से नहीं दिखेगा, वो भी ग्रेनाइट का कपाट चारों तरफ से फ्रेम बना दिया इसका। पानी का मोटर है तो उसका भी मैंने ग्रेनाइट का पूरा फ्रेम बना दिया है, तो ये बिल्कुल भी इसको पानी भी नहीं लगेगा बारिश के टाइम पे, और ये बिल्कुल सेफ रहेगा। इसको अपन दरवाज़ा भी बना सकते हैं, ये आप देख सकते हो।